नमस्कार, स्वागत है आपका विन्ध्या टाइम्स में। हाजिर हुए हैं दोपहर तक की दो बड़ी खबरों को लेकर। बात कर लेते हैं पहली बड़ी खबर की। Madhya Pradesh के पन्ना में पहली झमाझम बारिश का असर साफ देखा जा रहा है। बारिश के चलते जिला मुख्यालय के शासकीय कार्यालय तालाब में तब्दील होते दिख रहे हैं। मानसून की पहली बारिश से बाढ़ नियंत्रण के लिए तैयार किए गए जवान खुद परेशान हो रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट होमगार्ड ऑफिस प्रांगण में तो नाव चलती हुई दिखाई दे रही है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। Madhya Pradesh के पन्ना में रविवार को तेज बारिश हुई। मानसून की पहली बारिश से लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। जिला मुख्यालय के होमगार्ड कार्यालय के अलावा हार्टिकल्चर विभाग के कार्यालय में भी पानी का भराव देखा गया। बारिश से जिला मुख्यालय के होमगार्ड कार्यालय का बुरा हाल हो गया है। आपदा से बचने वाले गार्ड का कार्यालय भी आपदा की मार झेल रहा है। कार्यालय परिसर के अंदर इतना पानी भर चुका है कि चलना फिरना मुश्किल हो गया है। इस वजह से आपदा प्रबंधन के कर्मचारियों को परिसर के अंदर ही नाव चलानी पड़ रही है। इतना ही नहीं, जिला मुख्यालय का हार्टिकल्चर विभाग कार्यालय भी तालाब में तब्दील हो गया है। बारिश की वजह से पन्ना के बड़े बाजार की दुकानों में पानी भर गया है, जिससे लोग काफी पर, ज्यादा परेशान होते दिख रहे हैं। इससे नगर पालिका पन्ना की बारिश पूर्व तैयारियों की पोल खुल गई है। साथ ही बारिश से निपटने के लिए तैयार की गई योजनाएं भी धरी की धरी रह गई हैं। हालांकि जिला प्रशासन द्वारा बाढ़ से निपटने के लिए बाढ़ नियंत्रण कक्ष बनाया गया है और ऐसे हालातों से निपटने के लिए नए सिरे से रणनीति तैयार की जा रही है। वहीं बात कर लेते हैं दूसरी बड़ी खबर की। मुरैना के बाल संप्रेक्षण गृह से आठ किशोर रविवार शाम फरार हो गए। किशोर हत्या और बलात्कार जैसे गंभीर अपराधों में पकड़े जाने पर यहां बंद थे। भागे हुए किशोर मुरैना, भिंड और श्योपुर जिलों के हैं। संप्रेक्षण गृह में बंद बारह किशोरों में से आठ भाग गए हैं। किशोरों ने बाल संप्रेक्षण गृह से बाहर निकलने के लिए लोहे के नुकीले पाइप से बाथरूम की खिड़की को तोड़कर डेढ़ फीट चौड़ा होल किया, जिसके बाद बाथरूम में बाल्टी के ऊपर ईंट रखकर आठ अपचारी बालक वहां चले गए। इन किशोरों ने रविवार को ग्यारह बजकर तीस मिनट पर बारह बजे के बीच लंच किया और गार्ड उन्हें दोपहर डेढ़ बजे चेक करके भी गया। रविवार के अवकाश का लाभ उठाकर अपचारी किशोरों ने संप्रेक्षण गृह से बाहर निकलने का प्लान बनाया और वहां से चले गए। रविवार को संप्रेक्षण गृह में अपचारी किशोरों की देखभाल के लिए हाउस मास्टर उमेश यादव, लेखपाल बाबू राजेंद्र नागर, भृत्य अविनाश शर्मा समेत अधीक्षक ब्रजराज शर्मा की ड्यूटी थी। साप्ताहिक अवकाश के कारण घटना के समय संप्रेक्षण गृह में कोई मौजूद नहीं था। सुरक्षा के लिए तैनात विशेष सशस्त्र बल के चार जवान भी अपनी ड्यूटी में फिसड्डी साबित हुए। यह पहला मौका नहीं है जब बाल संप्रेक्षण गृह से किशोर भागे हैं। लगभग तीन माह पहले भी इसी गृह से तीन किशोर भागे थे। सीएसपी मुरैना अतुल सिंह का कहना है कि हम बच्चों को खोजने की कोशिश कर रहे हैं, जल्द ही बच्चों को खोजकर वापस संप्रेक्षण गृह में भेजा जाएगा।